3.0 यानी मोदी सरकार का तीसरी पारी का पहला बजट 23 तारीख को आने वाला है। और जो बजट होता है उसकी सबसे ज्यादा जो चिंता होती है वो व्यापारी वर्ग को होती है, उद्योगपतियों को होती है, क्योंकि बजट की एक एक लाइन सीधे तौर पे व्यापारियों और उद्योगपतियों को प्रभावित करती है। और उसके बाद आता है जनता का नंबर, कौन सा उद्योग अब आगे बढ़ेगा, कौन सा उद्योग पे रोक लगाई जाएगी, किस ट्रेड में क्या छूट मिलेगी, किस ट्रेड को में क्या कर लगाए जाएंगे, इन सब की चिंता हमारे साथ खड़े इन व्यापारियों को आज से ही शुरू हो गई है। 23 तारीख को सब ध्यान से देखेंगे कि निर्मला सीतारमण अपने बजट में क्या नया लेके आ रही हैं। सामान्य जनता को तो सिर्फ इतनी ही चिंता रहती है कि बजट में आयकर में क्या छूट मिली और क्या फायदे हुए, लेकिन व्यापारी जगत को सारी चिंताएं होती हैं। इसीलिए व्यापारी जगत की बहुत सारी अपेक्षाएं भी हैं। इसलिए NDTV आपकी बात निर्मला सीतारमण तक लेके जाने के लिए तैयार है। हम रोज इसी तरह के अलग-अलग ग्रुपों से बात कर रहे हैं ताकि ये आवाज सीधे केंद्रीय वित्त मंत्री तक पहुंच सके। आज जबलपुर के महाकौशल चैम्बर ऑफ कॉमर्स में हम हैं। व्यापारी, उद्योगपति और अन्य व्यवसाय के लोग, प्रोफेशन के लोग इस चैम्बर के सदस्य हैं। तो हम आपसे बात जानना चाहेंगे कि आखिर निर्मला सीतारमण से क्या चाहती है जबलपुर का व्यापारी जगत। हमारे साथ अध्यक्ष हैं Ravi Gupta ji, chamber of commerce, Mahakaushal chamber of commerce के अध्यक्ष रवि गुप्ता जी। सर, क्या चाहते हैं आप निर्मला सीतारमण से?
देखिए, व्यापार और उद्योग का ऊपर सीधा सीधा प्रभाव बजट का पड़ता है। हम व्यापारी और उद्योगपति ये चाहते हैं कि हमारा व्यापार और उद्योग सुचारू रूप से चलता रहे। सरकार का झुकाव भी है एमएसएमई को लेकर के, छोटे छोटे उद्योग, लघु उद्योग, सूक्ष्म उद्योग और व्यापार, इनको फैसिलिटेट करें। वो ऐसे नियम और कानून में संशोधन ला करके दें जिससे व्यापार करना और व्यापार करने वाले हमारे व्यापारियों को सुविधा अनुसार वो कार्य कर सकें और नियम पालन भी कर सकें। मगर नियम पालन की इतनी जटिलताओं को देखते हुए जो अभी वर्तमान में स्थिति है, ये बड़ा तकलीफ दे रही है। इसमें संशोधन की आवश्यकता है। प्रैक्टिकल लोगों को लेकर के जो उद्योग और व्यापार से जुड़े हुए लोग हैं, समिति का गठन करें और उसमें बैठ करके इस नियम और कानून का सरलीकरण करने का जो कार्य है वो करके फिर उसे लागू किया जाए। हम तो ये मांग करते हैं।
अध्यक्ष महोदय का यह मानना है कि इनके सदस्य बहुत सारे सरकारी नियमों से प्रताड़ित होते हैं, परेशान होते हैं, तो उनमें सरलीकरण किया जाना चाहिए। सचिव नागदेव साहब हैं, सर क्या मांगते हैं आप वित्त मंत्री से?
सबसे पहले तो मैं ये मांगूँगा कि आम जनता और व्यापारी सब इस चीज का पिछले 12 वर्ष से इंतजार कर रहे हैं। जो इनकम टैक्स की सीमा है उसको 12 वर्ष से यथावत रखा गया है, जबकि यही सरकार उस टाइम जब वोट मांग रही थी 2014 में, तब कह रही थी सबसे पहले हम इनकम टैक्स की सीमा बढ़ाएँगे, लेकिन शायद 12 वर्ष हो गए, वो भूल गए, उसको याद करें। और जिस प्रकार से बाजार की स्थिति है और जो रेट बढ़े हैं उसकी सीमा क्या होना चाहिए, इसका अवलोकन करें और सीमा बढ़ाएँ। दूसरा, व्यापार उद्योग के लिए धारा 143 बी इनने लगा दी जो पेमेंट की है, जो सीतारमन जी ने बोला है कि हम इस पे विचार करेंगे, उसको तत्काल हटाया जाए। इससे छोटे उद्योगों को बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है कि 15 दिन और 45 दिन की सीमा में जो पेमेंट के व्यापारियों को बांधा गया है, इससे पूरा व्यापार चौपट हो रहा है। हम ये भी चाहेंगे कि इसके ऊपर भी विचार किया जाए।
बिल्कुल, भारत का हर नागरिक चाहता है कि इनकम टैक्स की सीमा बढ़ जाए और जो 143 से 143 जिसमें कि परेशान जो लोग हो रहे हैं उससे राहत मिल सके।
143 बी।
सर, आपका क्या व्यवसाय है और आप क्या चाहते
मैं तो ये चाहूँगा कि महँगाई को ध्यान में रखते हुए सरकार को जो आयकर की सीमा में छूट देते हैं, उस छूट को अधिक से अधिक बढ़ाने का प्रयास करना चाहिए। दूसरा, जैसे हमारे सचिव महोदय ने कहा कि जो इसमें आयकर की स्लैब है उसको में भी थोड़ा बढ़ा के करना चाहिए ता, ताकि आम जनता को टैक्स जो है वो कुछ कम राहत कम मिले लगे। और एक ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि सरकार को पेट्रोल और डीजल को भी जीएसटी में ले आना चाहिए, जो कि अलग अलग स्टेट में अलग अलग रेट लगते हैं। तो मैं समझता हूँ जीएसटी में अगर पेट्रोल और डीजल लाया जाएगा तो ये पेट्रोल डीजल जो अभी सौ रुपये बिक रहा है वो आसानी से साठ रुपये तक हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
हैं? बिल्कुल, एक बहुत पुरानी और बहुत महत्वपूर्ण मांग है कि पेट्रोल और डीजल को भी अब जीएसटी के अंतर्गत लाना चाहिए। सर, आपका नाम क्या है और आप क्या व्यवसाय करते हैं?
जी, तनप्रीत सिंह, मैं रेस्टोरेंट ट्रेड से बिलोंग करता हूँ और मेरा एक बहुत छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर हम होटल और रेस्टोरेंट ट्रेड और हॉस्पिटैलिटी ट्रेड को अगर इंडस्ट्री का दर्जा दे रहे हैं के लिए दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं।
जी।
एक लैंड एलोकेशन, जो बड़ा होटल इंडस्ट्री का व्यवसाय है, उसको एक अगर उसको टूरिज़्म पे फोकस किया जाए तो टूरिज़्म के लिए एक बहुत बड़ा लैंड चाहिए कि जहाँ वो बहुत बड़ी प्रॉपर्टी अपनी बना सकता है। तो उस बनाने के लिए लैंड के साथ साथ, लैंड एलोकेशन के साथ साथ उसको उस प्रकार की सब्सिडी और लोन्स भी प्रोवाइड करने चाहिए ताकि वो उस बड़े स्ट्रक्चर को बना सके। तो साइज़ ऑफ लोन भी उतना बड़ा होना चाहिए। सेकेंडली, जब हम छोटे व्यापारी की बात करते हैं तो छोटे व्यापारी को पाँच परसेंट की कॉम्पोजिशन स्लैब से उठा के उसको एक परसेंट के कॉम्पोजिशन स्लैब पे लाना चाहिए, जो कि अभी रेस्टोरेंट ट्रेडर्स के लिए वो पाँच परसेंट है फिक्स। तो वो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जिस पे हम फोकस करना चाह रहे हैं।
बिल्कुल, अगर टूरिज्म बढ़ाना सरकार की मंशा है तो बड़े होटल और रिसोर्ट्स बनाने होंगे, जिसके लिए आपने कहा कि जगह की भी आवश्यकता होती है। सर, क्या चाहते हैं आप?
होटल और रेस्टोरेंट उद्योग संघ में जो दिया गया है, इनको सुविधाएँ देनी चाहिए, सुविधाएँ अभी दी नहीं जा रही हैं। जैसे पिछले बार बजट में कहा गया था कि होटल को उद्योग संघ में लाएंगे और फिर आपको सुविधाएँ दी जाएंगी, वो सुविधाएं अभी तक दी, दी नहीं गई हैं।
जी।
अरुण सिंह पवार।
बिल्कुल, अरुण पवार जी का भी यही कहना है कि कहीं ना कहीं जो रेस्टोरेंट उद्योग है उसको लाने के लिए सरकार को छूट देनी पड़ेगी। सर,
मैं यही बोलना चाहूँगा कि सरकार इनकम टैक्स की स्लैब को और आगे बढ़ाए और उद्योगों को बढ़ावा देने के एमएसएमई को भी आगे उसको फैसिलिटी दिया जाए ज़्यादा से ज़्यादा उसमें, जिससे आगे ग्रोथ करे इंडस्ट्री हमारी। और मैं होटल इंडस्ट्री से हूँ तो मैं चाहूँगा कि टूरिज़्म के साथ होटल इंडस्ट्री को भी फैसिलिटी दी जाए।
जी बिल्कुल, सभी लोगों की ये इच्छा है कि एमएसएमई पे बात बड़ी बड़ी की जा रही है, लेकिन अभी वो ग्राउंड पे नहीं दिख रही है। हेमराज अग्रवाल साहब हैं, हेमराज जी बताइए क्या चाहते हैं आप?
जी भाई साहब। भाई साहब, हम लोग तो चाहते हैं कि बहुत पुरानी हमारे Mahakaushal chamber of commerce and industry की एक मांग है कि व्यापारी वर्ग जो एक टैक्स कलेक्टर के रूप में कार्य करता है, हर व्यक्ति के लिए कोई ना कोई आपने योजना बना के रखी है उनके रिटायर होने के बाद पेंशन योजना और उनको अन्य सुविधाएं, लेकिन एक व्यापारी ऐसा है कि जो जीवन भर आपके लिए टैक्स कलेक्शन करता है और टैक्स कलेक्शन के बाद जब वो अपने व्यापार को करने की स्थिति में नहीं रहता, उस समय उसके लिए शासन की तरफ से, सरकार की तरफ से कोई ये योजना नहीं है कि वह अपना और अपने परिवार का लालन पोषण कर सके। उसके लिए पेंशन योजना या उनको किस तरह हम सहयोग कर सकते हैं, यह बहुत लंबे समय से हम मांग कर रहे हैं और हम लोग उम्मीद लगा के बैठे हैं कि इस बजट में हमारी माननीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी उस विषय को लेंगी और उसकी कोई घोषणा करेंगी कि जो व्यापारी है एक टैक्स कलेक्टर के रूप में आपका कार्य कर रहा है, तो उनके भविष्य को देखते हुए, उनकी जो रिटायरमेंट के समय की बात है, उसके लिए कोई ना कोई योजना इनको लानी चाहिए।
हेमराज जी ने एक बड़ी महत्वपूर्ण बात कही कि व्यापारी पूरे जीवन भर टैक्स देता है, लेकिन उसे सरकार की योजनाओं के नाम पे कोई लाभ नहीं मिलता। तो जब व्यापारी बुजुर्ग बूढ़ा हो जाए या काम करने की स्थिति ना हो तो उसके लिए भी कुछ ऐसी योजनाएं होनी चाहिए जो पेंशन के रूप में उसे घर चलाने के काम आ सके। संजय जी बताइए क्या चाहते हैं?
सर, सबसे पहले मेरा निवेदन ये है कि क्या होता है कि अगर कभी भी बजट की बात आती है और टैक्स की बात आती है तो आचार्य चाणक्य ने कहा है कि कर का स्वरूप ऐसा होना चाहिए कि जैसे ही मधुमक्खी फूलों से रस भी निकाल लेती है और फूल को प्रभावित नहीं किया जाता है। लेकिन आज के बजट में कोई भी या टैक्स में कोई भी सरलीकरण की व्यवस्था नहीं है। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ। एक सामान्य व्यक्ति के लिए या एक लो क्लास आदमी के लिए भी सबसे महत्वपूर्ण है पानी पीना। अगर आप पानी की एक बोतल लेते हैं तो उस पर कर आज की डेट में 18% जीएसटी है। ये क्या सही है? ये व्यवस्था के रूप में एक लो क्लास आदमी जिसकी मजदूरी 400 रुपए है, अगर वो ट्रेन में जाता है तो अपने स्वास्थ्य के लिए ये चाहता है कि हम कम से कम व्यवस्थित पानी को पिएं। 18% का जीएसटी देने के बाद में क्या वो सही व्यवस्था पे जिएगा? दूसरा निवेदन ये है कि व्यापारी वर्ग हमेशा टैक्स कलेक्ट करके तो देता है, किंतु उसके सामने भविष्य में कोई भी पेंशन प्लान नहीं है। उसका बुढ़ापा कैसे निकलेगा, कब होगा, क्या होगा, उस बारे में कभी भी सरकार ने, उसके बाद में भी आपने जो नए बजट में और नए कर प्रणाली दी है, उसमें आपने 80C की धारा में जो 1.5 लाख रुपए का अमेंडमेंट है उसको भी नए तरीके से खत्म कर दिया कि आप चाहें तो लें अथवा दूसरी व्यवस्था से आ जाए। मेरा तो मानना ऐसा था कि उस जो 1.5 लाख को 80C पे आपने दिया था उसको कम से कम आपको 4 लाख 5 लाख करना चाहिए, जिसमें लॉन्ग टर्म में आदमी अपना इन्वेस्टमेंट रखे और वो बुढ़ापे का साथी बने। नहीं तो कहीं ना कहीं इतना टैक्स कलेक्ट करके व्यापारी दे रहा है, उसको कहीं ना कहीं किसी रूप में किसी परसेंटेज में पेंशन की व्यवस्था देना चाहिए।
बिल्कुल, सब लोग यही सोचते हैं कि व्यापारी जो हमेशा टैक्स देता रहता है उसे भी सरकार से कुछ ना कुछ राहत और सुविधाएं तो मिलनी चाहिए। सर,
मैं दवा व्यापारी क्षेत्र से हूँ।
जी,
मैं डॉक्टर चंद्रेश जैन हूँ, सचिव जबलपुर केमिस्ट एसोसिएशन से। दो, हमारी दो मुख्य मांगें इसमें हैं। सरकार दवाइयों में जो टैक्स जीवन रक्षक दवा पे लगा रही है, कैंसर का हर घर में एक एक मरीज उत्पन्न हो रहा है, लगातार बढ़ते आ रहा है। कैंसर की दवाइयाँ इतनी महंगी होती जा रही हैं, सरकार को इसमें तत्काल प्रभाव से जीएसटी शून्य कर देना चाहिए, नंबर एक। दूसरी बात हम ये भी कहना चाहते हैं कि जो पहले सरकार माल बेचती थी उसका टैक्स कलेक्ट करती थी, अब तो स्थिति यह है कि सरकार माल बेचते साथ ही टैक्स कलेक्ट कर लेती है। दवाइयों में हमारे यहाँ एक्सपायरी की सबसे मुख्य समस्या होती है, जिसका कि टैक्स सरकार हमसे पहले वसूल कर लेती है, पर लेकिन हमको जब एक्सपायरी दवाई वापस करते हैं तो उसका टैक्स का रिफंड हमको नहीं मिल पाता है। हमारे व्यापारियों को बहुत बड़ा नुकसान है, इसलिए इस चीज़ की व्यवस्था इस बजट में होनी चाहिए, ऐसी हमारी केंद्र सरकार से मांग है। धन्यवाद।
चंद्र जी, एक बात और जानना चाहता हूँ कि आप ये भी चाहते हैं क्या कि जो अनाप शनाप एमआरपी है उस पर भी कुछ केंद्र सरकार ध्यान दे, निर्मला सीतारमण जी ध्यान दे?
रेट जी बिल्कुल, हालांकि ये उनका विषय नहीं है, पर हम लोग हमारे जबलपुर शहर से ये आवाज़ उठी थी, एक दव, एक देश एक दवा एक दर, one nation one molecule one rate, ये हम चाहते थे, चाहते हैं और चाहते रहेंगे, क्योंकि आम जनता को अगर एक मालिक्यूल कश्मीर में मिल रहा है तो वही मालिक्यूल का रेट कन्याकुमारी में मिलना चाहिए, ऐसी हमारी मांग है।
बिल्कुल, ये एक अच्छी बात कर रहे हैं कि जो दवाएं हैं उस पर जीएसटी तो लग जाता है, लेकिन जब उनका एक्सपायरी निकलती है तो इन्हें रिफंड नहीं मिलती, जो इनके लिए एक बहुत बड़ी समस्या है। भारतीय जनता पार्टी के व्यापारी प्रकोष्ठ के साहू जी हमारे साथ हैं। कैलाश भाई, ये बताइए कि आप अपनी वित्त मंत्री से इन सब के लिए क्या राहत चाहते हैं?
सर्वप्रथम तो मैं चाहूँगा आदरणीय वित्त मंत्री जी कि जो आप बजट निकालें वो व्यापारियों के हित में हो।
और व्यापारियों के हित में ऐसे हो जैसा कि अभी बताया, पूर्व में बताया है कि डीजल और पेट्रोल में अगर आप जीएसटी लगाते हैं उसका इनपुट मिलता है तो उससे वाकई में व्यापारी को बहुत राहत मिलेगी। मैं ये चाहता हूँ, चूँकि मैं फूड इंडस्ट्री से हूँ और हमारे केंद्र सरकार ने हमको जबलपुर के लिए बहुत बड़ी सौगात दी है। मिष्ठान नमकीन क्लस्टर प्राइवेट लिमिटेड के नाम से उन्होंने हम लोग को यहाँ सौगात दी है और इसके लिए निश्चित हम लोग लगे हुए हैं, हमारे साथ में हमराजी सभी लोग लगे हैं, जिससे कि हम आगे जाके एक जबलपुर में नया फूड इंडस्ट्री वाला एरिया में और फूड के आइटम बनाएंगे और व्यापारियों को राहत दिलाएंगे।
बिल्कुल, जिस तरह से छोटे-छोटे क्लस्टर बनाने की सरकार की योजना है, वो योजना तो बना दी सरकार ने कि छोटे-छोटे क्लस्टर्स बनाए जाएंगे जिसमें सारे व्यापारी एक साथ व्यापार कर सके, लेकिन अभी भी वो जमीन पे नहीं आ रहे हैं।
अभी
जबलपुर में फर्नीचर क्लस्टर, रेडीमेड क्लस्टर और मिठाई और नमकीन का क्लस्टर घोषणा तो हो चुकी है, लेकिन अभी तक वो जमीन पे नहीं आए, इसलिए इस बजट में कुछ ध्यान दिया जाना चाहिए।
नहीं,
जी बताइए।
पूरे हिंदुस्तान में जबलपुर कोई मिष्ठान नमकीन क्लस्टर की सौगात मिली है और हम लोग की जो डिमांड थी ज़मीन की, उसको हमको सवा दो एकड़ ज़मीन दी गई, जबकि उतने हमारा क्लस्टर कार्य पूरा नहीं हो पाएगा।
जी।
सात एकड़ की सात एकड़ की डिमांड थी हमारी।
जी बिल्कुल बिल्कुल, वित्त मंत्री जी सुन लीजिए कि आप मांगे तो पूरी कर रही हैं, लेकिन वो पर्याप्त नहीं है। आप ऐसी योजनाएं बनाएं ताकि जिन लोगों को ये आवश्यकता है वो पूरी हो सके। सर, आपने तो पूरा मतलब जीवन देखा है व्यापार में, है ना, तो परिवर्तन क्या चाहते हैं आप?
देखिए जो thank you.
अब
परिवर्तन देखिए, पूरा जीवन व्यापार करने के बाद और कर देने के बाद it appears कि it is a thankless job. हमने टैक्स दिया, बदले में I am on my own, हम आज भी अपने अपना मैनेज कर रहे हैं।
जी जी।
सरकार को चाहिए कि जो भी हम कर देते हैं उसका कुछ प्रतिशत, भले वो पॉइंट फाइव परसेंट है, उसको उसके खाते में जमा करके उसको वापस करें।
जी। हम्म, जी।
ये सरकार की ड्यूटी है, भले वो किसी फॉर्म में है, एक पेंशन के रूप में।
जी। जी जी जी। हम्म,
अदरवाइज हमने जीवन भर दिया, अब हम देने लायक नहीं हैं, तो बदले में हमें क्या मिल रहा है,
हम्म, हम्म। आयुष्मान का लाभ भी अपन को नहीं, नहीं मिलता है, ऐसे ही ना?
क्या है? It is मतलब जो टैक्स दिया वो कहना फिर रिपीट ना करें कि वो एक व्यर्थ है या थैंकलेस था कि उसका हमें उसका जीवन भर मिलना चाहिए, क्योंकि हमने जीवन भर दिया है, पूरी जवानी यौवन देते रहे, अब बदले में उसकी कुछ पेंशन या कुछ हम लोगों को मिलना चाहिए, व्यापारियों को भी, व्यापारियों को।
जी। ठीक है ना? जी। जी। जरूर जरूर मिलना चाहिए व्यापारियों को। सर, आ, क्या निर्मला सीतारमण जी ने पिछली बार जो घोषणाएं की थी उनमें से क्या पूरा नहीं हुआ और क्या होना चाहिए?
पिछले में क्या पूरा नहीं हुआ ये तो हमें नहीं है मालूम, लेकिन हम इतना जानते हैं कि सीतारमण जी रेलवे भी देखती हैं, रेलवे में भी बजट में रेलवे का भी।
योगदान रहता है। तो मेरी ये सोचना है कि इनको दक्षिण भारत के लिए कुछ रेलवे ट्रेनें और चालू करना चाहिए। और दूसरा हमारा ये सोचना है, जो जमाने भर के टैक्स लगाए जाते हैं उसकी जगह पे केवल एक अमाउंट, फिक्स अमाउंट, जैसे पाँच हज़ार या एक हज़ार या दो हज़ार के ऊपर सिंगल एक परसेंट टैक्स लेना चाहिए, जितने भी ट्रांजेक्शन हो। तो ये सारे मेरे हिसाब से यदि इसको व्यापक रूप से सोचा जाए तो जितने ये जीएसटी इंस्पेक्टर और ये सब तमाने करोड़ों अरबों रुपया खर्च होता है, ये सब बच जाएगा। सिंगल एक टैक्स रहेगा, हर ट्रांजेक्शन के ऊपर एक टैक्स लगना चाहिए, ये हमारा विचार है।
जी, जिसको एक्सपेंडिचर टैक्स भी कहा जाता है कि भाई आय पे ना हो, व्यय पे टैक्स लगे।
हर हर परचेज पे एक परसेंट आप एक फिक्स अमाउंट हो जाए, 500 या एक हज़ार रुपये, उसके ऊपर आपने एक परसेंट ले लिया, फिर आपको ये किसी इनकम टैक्स, सेल टैक्स, किसी इंस्पेक्टर की जो करोड़ों अरबों रुपए खर्च कर रहे हैं उसकी भी जरूरत नहीं रहेगी। ये हमारा सोचना है।
वित्त मंत्री जी, व्यापारी चाहते हैं कि जो इंस्पेक्टर राज है, जिससे परेशान होते हैं व्यापारी, उससे अब तो मुक्ति मिलनी चाहिए। गिदरौनी साहब बताइए।
नमस्कार।
नमस्कार, क्या चाहते हैं?
सर, मैं चाहता हूँ कि बचत के ऊपर जो जैसे म्यूचुअल फंड में है तो उसमें जो प्रॉफिट होता है तो उसमें कैपिटल गेन लगने लगा और इंश्योरेंस का प्रीमियम पाँच लाख की लिमिट कर दी और पाँच लाख से ऊपर होता है तो टैक्सेबल इनकम कर दी। इसको ख़त्म कर देना चाहिए जैसे कि पहले था, जिससे कि हम एजेंट लोग अधिक से अधिक बचत करवा सकें। मैं यही उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे बातों पर विचार करेंगे।
कैपिटल गेन टैक्स वाकई एक बड़ा, जो आप शेयर म्यूचुअल फंड्स से जो कमाते हैं उसमें एक बड़ी मात्रा में आपको कैपिटल गेन टैक्स में चला जाता है, तो फिर वापस री इन्वेस्ट करने के लिए लोगों को सोचना पड़ता है। और जैसा गिदरौनी जी ने बताया कि जो पाँच लाख की लिमिट कर दी है, किसी को अगर ज़्यादा भी अपने जीवन की सुरक्षा चाहिए तो उसे मिलना चाहिए। इस तरह जबलपुर के व्यापारियों ने अपनी अपनी परेशानियां बताई और प्राय सभी व्यापारियों का ये कहना है कि जब वो जीवन भर टैक्स देते हैं तो कहीं ना कहीं उनका भी हक बनता है कि वो सरकार से कुछ ना कुछ तो प्राप्त करें। अभी हमने महाकौशल चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साथियों से बात की थी। अब हम आए हैं जबलपुर के जबलपुर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में, एक और संस्था जो जबलपुर के व्यापारियों का प्रतिनिधित्व करती है। हम जानेंगे जो मोदी का तीसरी रिजीम का पहला बजट आने वाला है, मोदी 3.1 का पहला बजट, उसमें क्या चाहते हैं वित्त मंत्री से। प्रेम दुबे साहब अध्यक्ष हैं जबलपुर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। दुबे साहब बताइए, क्या चाहते हैं आप वित्त मंत्री से?
बहुत छोटी छोटी डिमांड है, बहुत बड़ी डिमांड नहीं है। आम आदमी की जो मांगे हैं वही चैम्बर ऑफ कॉमर्स की है। सबसे पहला तो इनकम टैक्स की जो स्लैब है वो बढ़ना चाहिए, जो हर भारतीय चाह रहा, क्योंकि महंगाई को देखते हुए सब आदमी कष्ट में है, तो इनकम टैक्स की स्लैब कम होना चाहिए। छोटा उद्योगपति पूरे भारत में नष्ट हो रहा, क्योंकि पीआईएल स्कीम के कारण बड़े उद्योगपति अरबपति खरबपति बनते जा रहे हैं और छोटे के लिए कोई स्कीम नहीं है ऐसी पीआईएल स्कीम जैसी। तो हमें आशा है कि छोटे उद्योगपतियों के लिए भी कोई ऐसी योजना सरकार लाए, इस तरह के आर्थिक प्रबंधन लाए, इस तरह का आर्थिक मदद करने की कोई योजना लाए, ताकि वो भी अपना आप को संभाल पाए। नहीं तो बड़े उद्योगपतियों के सामने छोटा उद्योगपति मुकाबला नहीं कर पाएगा। आने वाला समय आप देखने में मिलेगा भारत के अंदर कि छोटा उद्योगपति काम धंधा बंद कर देगा और उसको नष्ट हो जाएगा। तो यही सबसे बड़ी हमको दो मांगे हमको दिखती हैं जो सरकार को करना चाहिए।
कमल ग्रोवर साहब एक पर्यटन उद्योग से संबंधित हैं, इनकी बड़े होटल हैं, ग्रुप्स हैं। सर, क्या चाहते हैं आप वित्त मंत्री से?
पहले ही तो जो प्रेम भाई ने कहा कि इनकम टैक्स में छूट होनी चाहिए और उसकी स्लैब कम होनी चाहिए। स्लैब कम होने से इनकम टैक्स रेवेन्यू में कमी नहीं आएगी, ज़्यादा ही आएगी, क्योंकि जो लोग पे नहीं करते अब करेंगे। दूसरी चीज, जीएसटी में पेट्रोल को भी लाना चाहिए। एक पेट्रोल भर को लेके आने से सारी महंगाई पे कंट्रोल हो सकता है। ये मेरा है। जीएसटी की तीन या चार स्लैब जो है उसको दो स्लैब में सीमित कर देना चाहिए, जैसा भी विशेषज्ञ समझें उचित। ती, तीसरी चीज आपने टूरिज्म की पूछी। होटल इंडस्ट्री और टूरिज्म एक दूसरे के पूरक है और बहुत सी कंट्री सिर्फ टूरिज्म पे चलती है। टूरिज्म पे गवर्नमेंट को पैसा लगाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ जगह दीजिए, सुविधाएं दीजिए, कम से कम सरकार की इंटरफेरेंस हो और टूरिस्ट को आना जाना आसान हो, उनको लिए लॉ एंड ऑर्डर अच्छा हो। टूरिस्ट आएगा, टूरिस्ट आएगा, होटल इंडस्ट्री बूम करेगी और देश को भी पैसा मिलेगा।
अग्रवाल साहब, वित्त मंत्री से ने पिछली बार कहा था क्या नहीं किया जो आप इस बार चाहते हैं?
वित्त मंत्री ने क्या, ये सरकार ने कहा था कि जब आएंगे तो वन नेशन वन टैक्स, उसका क्या हुआ? अट्ठाईस परसेंट, अठारह परसेंट, पंद्रह परसेंट, पाँच परसेंट, कफन पे भी टैक्स। मेरा एक ही डिमांड है, एक टैक्स बनाइए, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट पे टैक्स बनाइए, खाने पीने के आइटम से टैक्स खत्म कीजिए और इनकम टैक्स का स्लैब बढ़ाइए, बस।
जो इस समय सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो है स्टार्टअप्स। ज्ञानेंद्र भाई स्टार्टअप्स के जबलपुर के मास्टर हैं, पढ़ाते हैं स्टार्टअप्स के लिए। ज्ञानेंद्र भाई बताइए, आप क्या चाहते हैं वित्त मंत्री से?
देखिए, आत्मनिर्भर भारत की बात सब कर रहे हैं और हम जैसे जो फर्स्ट जनरेशन एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको बड़ी समस्या फंड की आती है। फंड मतलब, और बहुत एक सपोर्ट ज़रूरत पड़ती है सभी लोगों की। तो कुछ हमारे जैसे लोगों को specially tier two tier three cities में जो काम कर रहे हैं, उनके लिए कोलेट्रल फ्री और बड़ा इजी अगर ट्रांसपेरेंट प्रोसेस बना दिया जाए, इजी एक्सेस किया जाए तो अच्छा हो सकता है। थोड़ा बहुत लेबर नॉर्म्स में भी अगर ढील दे सकते हैं तो हमारे जैसे लोगों के लिए स्पेशली चार पाँच साल में अगर कुछ होता है तो ये बढ़िया रहेगा और आत्मनिर्भर भी बनेगा और जनरेशन एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी होगा।
बिल्कुल आत्मनिर्भर ही बनाना है अब इस देश को। अग्रवाल साहब, आपने अपनी पूरी जिंदगी इंडस्ट्रीज में लगा दी, बताइए अब मोदी के तीसरी कार्यकाल का पहले बजट में आप क्या चाहते
देखिए, अभी तक सरकार का ध्यान बड़े उद्योगों पर ज़्यादा था। हर संभाग में कुछ खनिज निकलता है, उस पर आधारित छोटे छोटे उद्योग लगाए जा सकते हैं। उनको कुछ प्रोत्साहन राशि दें, कुछ सहयोग, उनको सब्सिडीज दें। उससे क्या होगा, क्षेत्रीय लोगों को रोजगार मिलेगा और छोटे छोटे उद्योगों को बढ़ावा मिलेगा। आज बड़े बड़े उद्योगों को आप एक सेंट्रलाइज करके बड़ा उद्योग बड़ी मशीनों पर काम करता है और छोटा उद्योग मजदूरों पर काम करता है। तो उधर रोजगार बढ़ाना है आपको तो छोटे उद्योगों पर, छोटी खदानों पर ध्यान देना होगा, सब्सिडी देना होगी।
हैं? जी, दिव्यांग, भारत में दिव्यांगों की भी संख्या बहुत बड़ी है जो अब हर क्षेत्र में आगे आ रहे हैं। बल्ली मैनी साहब हैं, बलदीप सिंह मैनी साहब, आप दिव्यांग क्षेत्र में बड़ा काम करते हैं। सर, आपको लगता है कि इस बजट में दिव्यांगों के लिए कुछ होना चाहिए?
मुझे लगता है कि मूलभूत सुविधाएँ दिव्यांगों के लिए बढ़ाई जानी चाहिए। हम उनके लिए घर बैठे रोजगार सृजन के ऊपर विश्वास रखना चाहिए हमको, उसके लिए प्रयास करने चाहिए। बहुत से दिव्यांग हम देखते हैं कि घर से बाहर नहीं निकल पाते, उनके लिए कुछ ऐसे छोटे छोटे घरों में काम उनको देना चाहिए, ऐसे छोटे क्लस्टर बनाने चाहिए, एक उद्योग के अंदर उनके उनको काम मिले, इस पर सरकार को प्रयास करना चाहिए। और दूसरा सबसे बड़ा मुद्दा जो है, जो हर चीज़ पे घूम के उद्योग पे आता है, वायुसेना की, वायु सेवा की कमी, जिस पे जबलपुर बहुत दिनों से संघर्ष कर रहा है। जब तक आप हवाई जहाज नहीं लाएँगे शहर के अंदर, उद्योग आएँगे कैसे? हम उद्योग का क्या करेंगे? उद्योगपति आने को तैयार नहीं होगा। समिट होंगे, वो चला जाएगा। आश्वासन दे के हम लगा रहे हैं। पिछले, जब प्रेम भाई ने कहा कि पिछले जो सालों में जबलपुर में हुए उद्योगों के लिए सम्मेलन, उसका निचोड़ क्या है, उस पर वित्त मंत्री जी ध्यान दें कि हमने कितने उद्योग जबलपुर में घोषणा करी और कितने लगाए। और एक बहुत बड़ी बात, वन नेशन वन टैक्स की बात जो हुई, वो सबसे अच्छी बात है। आप देश को अगर आगे बढ़ाना चाहते हैं तो आपको एक टैक्स स्लैब लगाना पड़ेगा। खाने पे 25 परसेंट, उस पर अट्ठाईस परसेंट, इस पे 20 परसेंट, पेट्रोल पे जीएसटी नहीं, अपनी मनमानी कंपनी रेट बढ़ा लेती हैं, तो भुगतना जनता को पड़ता है। अगर आपको जनता को समृद्ध करना है, खुश रखना है, तो आपको वन नेशन वन टैक्स पे आना पड़ेगा।
बिल्कुल, जनता चाहती है कि इनकम टैक्स का जो स्लैब है वो कम से कम हो, जिसमें लोगों को कम टैक्स देना पड़े और छूट ज़्यादा से ज़्यादा हो। उद्योगपति चाहते हैं कि वन नेशन वन टैक्स हो। वित्त मंत्री जी, इन सब की बात सुनिए और अपने बजट में उन्हें शामिल कीजिए। वीरेंद्र शर्मा के साथ संजीव चौधरी, NDTV के लिए।